हलो दोस्तों मैं हूँ प्रवीर और आप देख रहे हैं टेकन टेकनिक्स आज के इस वीडियो में हम एक खास टॉपिक के ऊपर डिसकर्श करने वाले हैं टॉपिक कुछ इस तरह से है काफी सारे कमेंट्स आते हैं हमारा जो स्पीकर सिस्टम है उसके लिए हमें कौन सा केबल करना चाहिए और आज इस वीडियो में हम इस बारे में डिसकर्श करने वाले हैं हम जानने वाले हैं कितना वाटिस का स्पीकर सिस्टम के लिए हमें कितना एमें का केबल यूज करना चाहिए सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं सो पहले चीज यह है कि जहां तक मैंने नोटीस किया है काफी जगह पे मैं देखता हूं काफी लोग स्पीकर केबल यूज नहीं करते वो नॉर्मल इलेक्ट्रिक वेर्स यूज करते हैं उससे आपको क्या नुकसान हो सकता है उसके बारे में पहले जान लेते हैं अगर आप नॉर्मल इलेक्रिसिटी केबल यूज करते हैं जिसमें आपका करेंट सप्लाइर होता है घर के लिए तो आपका स्पीकर में ज्यादा प्रेशर जेनरेड नहीं होगा क्यूंकि आपका जो पावर अंप्लिफार होगा उसमें जितना भी डैंपिंग रहेगा वो ट् देखने को मिलेगी सायद लगेगा आपको कि प्रेशर सभी से नहीं बन रहा है और मिड रेंज जो है वो डेस्टॉटेड मिल रहा है और हाई एंड भी उतना क्लीन नहीं मिल रहा है तो इस तरह की फ्रॉबलम्स आपको नॉर्मल इलेक्रिक केबल्स में देखने को मिलेगी क्योंकि नॉर्मल इलेक्रिसिटी केबल्स जो है वो स्पीकर केबल्स से किस तरह से अलग होती है उसके बारे में थोड़ा से जान लेते हैं आपके जितने भी स्पीकर केबल्स है वो काफी उनके जो वैर्स होते हैं बहुत पतले होते हैं और आपका नॉर्मल इलेक्रिसिट केबल है वह उसका वेर जो है वो काफी hard होता है उसकी बज़े से जब एक signal पास होता है तो वो जो speed बननी चाहिए वो बनने ही पाती और damping जो है आपके hard cables की बज़े से बहुत ज्यादा नुकसान हो जाती है तो अच्छा pressure वहां पर बनने ही पाता है अब अगर use कर है अपने सेटप्स के लिए चाहिए आप लाइब साउंड या पर डीजे कोई भी काम कर रहें तो बिल्कुल कि ज्यादा अंतर सुनने को मिलेगी अभी हम जान लेते हैं कितना वर्डिस का स्पीकर सिस्टम के लिए आपको कितना एम्म का स्पीकर केबल यूज़ करना चाहिए पहले अगर आप एक 500-600 वर्ड तक का आपका स्पीकर सिस्टम है एक बॉक्स अगर आपका 600 वर्ड तक का है तो उसके लिए आपको कम से कम जो है वो 1.5 mm का केबल आपको लेनी जरूरी है अगर आपका सिस्टम 1000 वर्ड तक है तो उस टाइम में आपको 2 स्केर अम्म का केबल लेनी की जरूरत है तभी आपका सिगनल की स्ट्रेंद बड़ेगी आपकी केबल कभी भी ओवरेटिंग का स केबल लेनी की जरूरत है अगर एक ही चैनल में आपने 2000 वर्ड से उपर का लोड दिया हुआ है तो उस टाइम में आपको 4 स्केर अम्म का केबल लेनी की जरूरत है उससे आपकी जो सिगनल की स्टेंथ है बहुत अच्छी रहेगी तो केबल को अच्छे से मैनेज कीजिए य उनके उपर आपको खासा ध्यान देना पड़ेगा अगर आप चाते हैं हाई क्वूलिडी ओडियो आपको मिले तो आज के इस वीडियो में मेरे पास यह टिप्स था अगर आप इस शीज को कि अपलाई करते हैं अगर आप पहले से कुछ गलत कर रहे हैं अगर इस चीज से मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाए तो वीडियो को ज़रो एक लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ ताके उनको भी पता चल पाए और अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब करना मत भूलिए क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है और सब्सक्राइब करने के बाद आप हमसे जुड़ सकते हैं सो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक लिए बबाई, स्यू सून.